स्मार्टफोन कंपनी ओपो ने मंगलवार को अपना नेक्स्ट जनरेशन कस्टम एंडरोइड बेस्ट ओपरेटिंग सिस्टम कलर ओएस 7 भारत में लॉंच कर दिया है इसकी लॉंचिंग नई दिली में एक इवेंट के दोरान की गई इसे पहले चीन में लॉंच किया गया था नया कस्टम इसकिल कंपनी के इंफिनाइट डिजाइन कॉंसेप्ट पर बेस्ट है कलर ओएस 7 में डार्क जैसे फीचर्स के साथ साथ Android 10 के सारे खास फीचर्स का सपोर्ट भी दिया गया है नया कस्टम इसकिन में कई इंडिया बेस्ट फीचर्स भी दिये गए है कलर ओएस 7 के फीचर्स की बात करें तो ये ओपो के इंफिनाइट डिजाइन कॉंसेप्ट पर बेस्ट है इसमें लाइटवेट वीज्वल इंटरफेस शामिल है ओपो ने इसमें परस्नल इंफौरमेशन, प्रॉटेक्शन, आप्शन जैसे कुछ प्रैवेशी फोकस, फीचर्स भी दिये है इसे थर्ड पार्टी एप पर भी परस्नल इंफौरमेशन प्रोर्टेक्ट किया जा सकता है यहाँ privacy setting में payment protection और final protection का option भी आपको मिलेगा नए operating system को app launch lagging issues से free बनाया गया है multiple apps open करने के बाद app switching को smooth किया गया है gaming performance को भी नए operating system में improve किया गया है Color OS 7 को Oppo के 20 smartphone और Realme के इस साल launch हुए लगभग सभी smartphones के लिए roll out किया जाएगा न्यूस के और अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें दली नहीं चुनाएं